महाकाली और रक्तबीज की कहानी। बहुत समय पहले की बात है, एक असुर सम्राट रंभ ब्रह्मा जी की कठिन तपस्या कर रहा था। उसी समय देवराज इंद्र ने उसे धोखे से मार दिया। अगले जन्म में वह रक्तबीज के नाम से पैदा हुआ और उस जन्म में भी उसने ब्रह्मा जी की घोर तपस्या की। ब्रह्मा जी उसकी तपस्या से बहुत प्रसन्न हुए और उसे दर्शन देकर ब्रह्मा जी ने कहा, हे दानवराज, मैं तुम्हारी तपस्या से बहुत प्रसन्न हूँ। तुम मुझसे इच्छा वरदान मांग सकते हो। रक्तबीज ने कहा, हे प्रभु, आप मुझे ऐसा वरदान दीजिए कि युद्ध भूमि में मेरे शरीर से रक्त की जितनी भी बूंदें धरती पर गिरे, उनसे मेरे जैसा ही नया रक्तबीज पैदा हो जाए, जो शत्रुओं से वीरता के साथ युद्ध कर सके। तथा अस्तु कहकर ब्रह्मा जी अपने धाम को वापस लौट गए। ब्रह्मा जी से ऐसा वरदान पाकर रक्तबीज बहुत शक्तिशाली और अत्याचारी बन गया। युद्ध में उससे कोई नहीं जीत पाता था। वह अपने आप को अजर अमर समझने लगा था और वह स्वर्ग की देवियों को भी अपना बनाने की विकृत मानसिकता का शिकार हो गया था। उसने स्वर्ग के देवताओं पर आक्रमण कर दिया और उन्हें चुनौती दी कि आओ और मुझसे युद्ध करो, और यदि मुझसे युद्ध करने की हिम्मत नहीं है तो अपनी राजगद्दी छोड़ दो और मेरी दासता स्वीकार कर लो। युद्ध में उसके शरीर पर हल्का सा घाव होने से उसका रक्त जमीन पर गिरने लगा और उस रक्त से अनगिनत रक्तबीज पैदा होते चले गए और देखते ही देखते पूरी सेना तैयार हो गई। यह सब देख देवताओं के पैर उखड़ गए। वे अपने प्राण बचाकर भागने लगे और वे कैलाश पर्वत पर जा पहुँचे। पूरे स्वर्गलोक में हाहाकार मच गया। ब्रह्मा, विष्णु और महेश भी पशोपेश में पड़ गए। देवताओं ने कैलाशपति से विनती करते हुए कहा, हे महादेव, अत्याचारी असुर रक्तबीज ने पूरे स्वर्गलोक में उत्पात मचा दिया है और वह देवियों के प्रति भी बहुत अनुचित भाव रखता है। जब वह युद्ध करता है तो उसके शरीर से निकले रक्त से और बहुत सारे उसी के जैसे रक्तबीज तैयार हो जाते हैं और वे सारे मिलकर हमारे ऊपर आक्रमण कर देते हैं। उसे हराना असंभव है। उसने हमारा जीना मुश्किल कर दिया है। हे प्रभु, उसके उत्पात से हमें बचाइए। भगवान शंकर जी के साथ साथ माँ पार्वती को भी बहुत क्रोध आ गया। माँ पार्वती ने मन ही मन रक्तबीज का संहार करने का संकल्प ले लिया और देवताओं से कहा, आप लोग यहाँ से प्रस्थान कीजिए, उस दुष्ट रक्तबीज का संहार मैं करूँगी। दानवराज रक्तबीज महादेव की नगरी कैलाश पर भी पहुँच गया।
वहां पर उसने जब माता पार्वती को देखा तो उनके सौंदर्य पर मोहित हो गया। माता पार्वती को बड़ा क्रोध आया और उन्होंने रक्तबीज को युद्ध के लिए ललकारा। माता पार्वती ने ललकारते हुए कहा, हे दुष्ट दानव, अब तेरा अंत समय निकट आ गया है। तूने स्वयं ही अपनी मृत्यु को निमंत्रण दे दिया है। इस पर अभिमानी रक्तबीज ने हंसते हुए कहा कि मुझे कौन मार सकता है? मैं एक रक्तबीज से सौ, फिर हजार और दस हजार और उससे ज़्यादा भी बन जाऊंगा। मेरा मुकाबला तीनों लोकों में कोई नहीं कर पाएगा। माँ पार्वती गुस्से से बौखला जाती हैं और रक्तबीज को ललकारती हुई कहती हैं कि दुष्ट, मैं तेरे हर प्रतिरूप को नष्ट कर दूंगी। आजा तू मुझसे युद्ध कर। इस तरह माँ पार्वती और रक्तबीज के बीच में भयंकर युद्ध प्रारंभ हो गया। एक से बढ़कर एक अस्त्र शस्त्र चलने लगे। युद्ध में माँ पार्वती ने उसे घायल कर दिया और जैसे ही उसके रक्त की बूंदें जमीन पर गिरी, कई रक्तबीज तैयार हो गए और उसके साथ लड़ने लगे। माँ पार्वती का क्रोध भी बढ़ता चला गया। उनका शरीर काला और आंखें लाल हो गई। तीनों लोकों में जैसे तूफान सा आ गया हो। पार्वती माँ आदि शक्ति महाकाली के रूप में आ गई। उनका डरावना रूप देखकर सभी भयभीत हो गए। अब सभी समझ गए कि अब रक्तबीज का अंत निकट है। उनकी समझ में आ गया था कि अब रक्तबीज के रक्त को जमीन पर नहीं गिरने देना है। माता पार्वती का यह विकराल रूप देखकर रक्तबीज भी भयभीत होकर भागने लगा। माता के तेज के आगे बहुत सारे राक्षस जलकर भस्म हो गए। भयानक रूप, गले में मुंडमाला, हाथ में तेज खड़ग के साथ में काल से भी भयंकर दिखाई पड़ रही थी माता। माता ने रक्तबीज को ललकारते हुए कहा, हे दुष्ट रक्तबीज, अब दुनिया की कोई शक्ति तुझे नहीं बचा पाएगी। तेरे पाप का घड़ा भर चुका है। फिर भी अभिमानी रक्तबीज कहता है, मुझे मारना असंभव है, चाहो तो कोशिश करके देख लो। आदि शक्ति के अवतार माँ काली ने रक्तबीज का सिर काटकर उसे खप्पर में रख दिया और उसके रक्त का पान किया ताकि उसके शरीर की एक भी बूंद धरती पर ना गिर सके और बाकी बचे हुए असुरों को भी अपने मुख में समा लिया और जोर जोर से हंसने लगी। माँ काली की हंसी की गूंज तीनों लोकों में गूंज उठी। इस तरह काली ने रक्तबीज का तो अंत कर ही दिया, लेकिन उनका क्रोध अभी शांत नहीं हुआ था। तीनों लोकों में हाहाकार मच गया था। माँ काली की क्रोधाग्नि ने प्रचंड रूप ले लिया था।
और उनको शांत कर करना बहुत कठिन प्रतीत हो रहा था। सभी देवता मदद के लिए भोलेनाथ की शरण में गए और उनसे विनती की, हे प्रभु, अब तो महाकाली को शांत करना बहुत मुश्किल हो रहा है। अब तो आप ही कोई उपाय कीजिए, अन्यथा सर्वनाश हो जाएगा। भोलेनाथ फिर सोच में पड़ गए और सोच विचार कर वे स्वयं जाकर माता पार्वती की राह में लेट गए। जैसे माँ के पैर भोलेनाथ के शरीर को स्पर्श किया, वे चौंक गई। उनका क्रोध एकदम शांत हो गया और वे अपने असली रूप में आ गई। शांत होते ही माता पार्वती महादेव से कहती हैं, हे प्रभु, ये आपने क्या किया? आप उठ जाइए, आपका स्थान तो कैलाश पर्वत पर है। और माँ पार्वती भगवान शिव शंकर के साथ कैलाश पर्वत पर चली गई। इस तरह अत्याचारी रक्तबीज का अंत हुआ और माँ काली का क्रोध भी शांत हुआ।